हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths by Jitendra Kumar में स्वागत है। हमने पिछले टर्म पे Bsc 3rd sem की mathematical methods बुक स्टार्ट की, तो ये वाली बुक है हमारी mathematical methods, कृष्णा प्रकाशन की बुक चलेगी ये बैच में, ठीक है। Mathematical methods पार्ट बी है ये, पार्ट ए हमारा अलजेब्रा। तो पिछले टर्म पे हमने इसमें Laplace Transform स्टार्ट किया। तो Laplace Transform होता क्या है, मैं एक बार थोड़ा सा आपको फिर बता देता हूँ, ठीक है। कोई डेफिनेट इंटीग्रल, कोई निश्चित समाकलन, कोई निश्चित समाकलन जीरो टू इन्फिनिटी ई की power minus P T F T D T ही क्या कहलाता है, Laplace transform of function F T का कहलाता है, ठीक है। इसको डिनोट किससे करते हैं, लाप्लास ऑफ एफ टी से डिनोट करते हैं, ठीक है, और इससे ये डिफाइन किया जाता है। तो ये हमारा Laplace transform of F T इस डेफिनेट इंटीग्रल, इस निश्चित समाकलन के बराबर होता है। कल ये मैंने आपको डेफिनेशन बताई। और Laplace transform of some special, ठीक है, सम एलिमेंट्री फंक्शंस, कुछ एलिमेंट्री फंक्शंस हैं उनके मैंने आपको Laplace Transform भी बताए। चलिए एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ। ये सभी फार्मूले ना आपको याद होने चाहिए और आप लोग शुरू से ही इनके नोट्स बनाते हुए चलना, ठीक है। चलिए, तो Laplace Transform मैंने कल सबसे पहले जो आपको Laplace Transform लिखाया, किसका लिखाया, वन का। वन का Laplace Transform किसके बराबर होता है, ये वन अपॉन पी के बराबर होता है, जहां पी बड़ा है किससे, जीरो से। इसके बाद मैंने लिखाया आपको Laplace Transform किसका लिखाया, टी की पावर एन का, जहां एन क्या है, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर्स, जहां एन क्या है, कोई भी धन पूर्णांक। तो ये क्या लिखा है मैंने आपको, फैक्टोरियल एन, फैक्टोरियल एन बटे पी की पावर एन प्लस वन, जहां पी की वैल्यू किससे बड़ी है, जीरो से बड़ी है। इसके बाद मैंने फॉर्मूला फिर टी की पावर एन का ही लिखाया, ये तो पॉजिटिव इंटीजर के लिए था, फिर भी मैंने दोबारा से एक फॉर्मूला ये लिखाया, टी की पावर एन का ही फॉर्मूला लिखाया। वो होता है, कितना लिखाया था बोलिए, gamma gamma N plus one बटे पी की power N plus one, P की वैल्यू जहाँ बड़ी है किससे, जीरो से। पिछले टाइम में मैंने इनका सभी का प्रूफ भी कराया, ठीक है। एक बार मैं दोबारा से लिख देता हूँ, ये सभी फार्मूले आपको याद होने चाहिए, ठीक है, ये सभी फार्मूले आपको याद होने चाहिए। इसके बाद मैंने Laplace Transform किसका लिखाया, ई की पावर ए टी का, ई की पावर ए टी का क्या लिखाया बोलिए, one upon P minus A, P बड़ा है किससे, ए से। साइन ए टी का लिखा है Laplace Transform, किसका लिखाया बोलिए, sine A T. Sine A T का Laplace Transform किसके बराबर होता है, साइन ए टी का Laplace Transform होता है A upon P square plus A square, जहां पी की वैल्यू बड़ी है किससे, जीरो से।
इसके बाद Laplace Transform, इसके बाद Laplace Transform किसका लिखा है बोलिए, कोस ए टी का। बस ऊपर पी आ जाएगा, इसमें क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा, P upon P square plus A square. P की वैल्यू बड़ी है किससे, जीरो से, ठीक है। एक साइड थोड़ा सा दिखाई दे जाएगा, चलिए ठीक। इसके बाद बोलिए Laplace Transform मैंने किसका लिखाया, साइन हाइपरबोलिक ए टी का, साइन हाइपरबोलिक ए टी। बस इसमें ये फ़र्क है साइन में, यहाँ प्लस है तो बस यहाँ माइनस आ जाएगा। ए अपॉन कितना आ जाएगा, P square minus A square, जहाँ पी की वैल्यू बड़ी होगी मॉडुलस ए से, पी की वैल्यू बड़ी होगी किससे, मॉडुलस ए से। और लास्ट में एक फार्मूला मैंने क्या लिखा है आपको, Laplace transform cos hyperbolic A T का, तो कोस के जैसे ही होगा, उसमें प्लस है तो बस इसमें क्या आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा, माइनस, यानी कि पी अपॉन कितना हो जाएगा, P square minus A square, जहाँ पी की वैल्यू बड़ी है किससे, मॉडुलस ए से बड़ी है, पी की वैल्यू किससे बड़ी है, मॉडुलस ए से बड़ी है, ठीक है। तो कल मैंने इन फार्मूलों के सबके प्रूफ आपको करा दिए पिछले टर्न पे, है ना। चलिए अब हम इसमें एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। चलिए एक्सरसाइज देखिए, एग्जाम्पल्स तो कर लेना, चलिए पहले हम एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल जो नहीं होंगे वो बता देना आप लोग, ठीक है। तो चलिए एक्सरसाइज से स्टार्ट करते हैं। जब एक्सरसाइज के क्वेश्चन हो जाएंगे तो एग्जाम्पल तो हो ही जाएंगे। मान लिया कोई एग्जाम्पल लगेगा ऐसा कि कठिन सा है, उसको भी मैं करा दूंगा। तो चलिए एक्सरसाइज फर्स्ट देखिए। एक्सरसाइज फर्स्ट में find the L T of the following function. ये कुछ फंक्शन है, इनके हमें क्या निकालने, Laplace Transform निकालने, ठीक है। एल टी मतलब Laplace Transform, शॉर्टकट में एल टी लिख देते हैं। एक्सरसाइज फर्स्ट, एक्सरसाइज फर्स्ट देखिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहले का फर्स्ट पार्ट, पहले का फर्स्ट पार्ट Laplace Transform किसका निकालना, two t cube, two t cube minus six t plus eight का Laplace Transform निकालना, ठीक है। तो इसका Laplace Transform देखिए कैसे निकालेंगे। टू तो कांस्टेंट है तो इसको हम लिखेंगे two Laplace transform of t की पावर थ्री, Minus six Laplace of t, Laplace of t या टी की पावर क्या कह दीजिए, वन कह दीजिए। एट के इंटू में वन है तो एट तो भी आगे आ जाएगा। Laplace Transform किसका निकालना हमें, वन का निकालना। एट के इंटू में वन है तो एट आगे आ जाएगा, तो लाप्लास किसका निकालना, वन का निकालना। पहले का फर्स्ट पार्ट है। तो चलिए इसको, इसका लाप्लास निकालना टी की पावर एन का, ठीक है, जहां एन क्या है, पॉजिटिव इंटीजर। अब ये देखिए पॉजिटिव इंटीजर है या नहीं है, ये पॉजिटिव इंटीजर है और ये भी क्या है, पॉजिटिव इंटीजर। तो चलिए इसका लाप्लास निकाल दीजिए, ठीक है, कितना आएगा बोलिए वहाँ से, फैक्टोरियल एन मतलब फैक्टोरियल थ्री आएगा। कितना आएगा, फैक्टोरियल थ्री अपॉन पी की पावर थ्री प्लस वन, पी की पावर थ्री प्लस वन। चलिए यहाँ पे बोल दीजिए सिक्स, इसका करना फैक्टोरियल वन बटे पी की power one plus one plus eight. One का तुम्हें मालूम ही है, वन का कितना होता है भाई, वन का कितना होता है, वन अपॉन पी। तो कितना आ जाएगा ये, ठीक है, फैक्टोरियल थ्री की वैल्यू सिक्स और ट्वेल्व हो जाएगी, तो ट्वेल्व अपॉन पी की power four minus six upon p square plus कितना, एट अपॉन पी। तो ये फर्स्ट पार्ट हो गया। तो इस तरीके से बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, फार्मूले यदि आपको याद हैं तो आसानी से क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है ना। चलिए नोट कर लीजिए, इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। पहले का कौन सा पार्ट हो गया, ये फर्स्ट पार्ट हो गया, ठीक है। बुक में आंसर भी चेक कर लेना, आंसर बिल्कुल ठीक है इसका। और ये जो p की वैल्यू होती है, p की वैल्यू किससे बड़ी है, ये जीरो से है, तो ये इसका आंसर आ गया। चलिए इसको नोट करिए, अब हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे। चलिए सेकंड पार्ट देखो, पहले का कौन सा पार्ट भाई, सेकंड पार्ट। पहले के सेकंड पार्ट में Laplace Transform किसका निकालना, sine t into cos t का निकालना। किसका निकालना भाई, sine t into cos t. अब ऐसा तो कोई फार्मूला है नहीं वहाँ पे, ऐसा कोई फार्मूला नहीं है, पर हम इसको ऐसा बना सकते हैं भाई, टू से मल्टीप्लाई करिए और टू से डिवाइड करिए, two sine t into cos t बन जाएगा। किसका फार्मूला बनेगा, साइन टू टी का, तो ये वाला फार्मूला लग जाएगा इसमें। तो क्या कर लीजिए भैया, वन बाई टू कर लीजिए, Laplace Transform टू से गुना कर लीजिए, two sine t into cos t, one by two Laplace transform क्या बन गया ये, साइन टू टी। तो कौन सा फार्मूला लगेगा, ये वाला फार्मूला लगेगा।
ए की जगह कितना दो, ए की जगह कितना दो, तो बताइए कितना आ जाएगा two upon P square plus A square, A square मतलब दो स्क्वायर, दो से दो कट जाएगा तो कितना आंसर आ जाएगा one upon P square plus four. तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए, सेकंड पार्ट हो गया ये, ठीक है। इसके बाद थर्ड पार्ट देखिए, इसके बाद इसका थर्ड पार्ट देखिए, एक्सरसाइज फर्स्ट के पहले का कौन सा पार्ट, थर्ड पार्ट। फर्स्ट के थर्ड पार्ट में Laplace Transform निकालना हमें, किसका निकालना, cos hyperbolic square, cos hyperbolic square two t का निकालना। किसका निकालना, cos hyperbolic square two t की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए देखिए, जैसे आपने कोई फार्मूला पढ़ा होगा cos two theta, cos two theta का कोस में ही फॉर्मूला होता है two cos square theta minus one, और cos four theta, cos four theta किसके बराबर होता है, two cos square two theta minus one. जितना ये एंगल होता है उसका आधा यहाँ आता है, चार है तो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये दे रखा है इन्होंने, तो जैसे कोस के ये सर्कुलर फंक्शन वालों के फार्मूले हैं, इसके हाइपरबोलिक के भी होते हैं। जैसे कोस हाइपरबोलिक टू थीटा का फॉर्मूला भी होता है, कोस हाइपरबोलिक टू थीटा का फॉर्मूला होता है, ठीक है। कोस में ही ये होता है two cos hyperbolic square theta minus one होता है। Cos hyperbolic, cos hyperbolic four theta की value two cos hyperbolic square two theta minus one के बराबर होती है, ठीक है। देखिए ये हमारे सर्कुलर फंक्शन के फार्मूले हैं और ये किन के हैं, हाइपरबोलिक के, ठीक है। तो देखिए सर्कुलर में और हाइपरबोलिक में वैसे अंतर क्या होता है, सर्कुलर में और हाइपरबोलिक में अंतर देखिए क्या होता है। देखिए कोस टू थीटा का फॉर्मूला तुमने, कोस टू थीटा का formula one minus two sine square theta पढ़ा होगा, टू साइन स्क्वायर थीटा, ये साइन में फॉर्मूला होता है कोस का, ये कोस का किसमें था, कोस में। यदि cos hyperbolic, cos hyperbolic two theta की बात करी जाए तो ये आएगा one plus two sine hyperbolic square theta, इसमें यहाँ माइनस है, इसमें यहाँ प्लस है। देखिए यदि साइन स्क्वायर होगा कहीं भी सर्कुलर फंक्शन में साइन स्क्वायर होगा तो हाई, ठीक है, साइन स्क्वायर कैसा होगा उसमें माइनस का होगा तो हाइपरबोलिक वाले में प्लस का आएगा।
ठीक है, हाइपरबोलिक में और सर्कुलर में ये अंतर है। सर्कुलर वाले में साइन स्क्वायर यदि माइनस है तो सर हाइपरबोलिक वाले में कैसा आएगा, प्लस। कोस में कोई फर्क नहीं पड़ता, कोस में तो यहाँ कोस था तो जैसा है ही वैसा का वैसे ही आएगा। जैसे कोई तुमसे ये पूछे कि टेन टू थीटा का फॉर्मूला बताओ, tan two theta circular function है, ठीक है, तो ये किसके बराबर होता है, two tan theta upon one minus one minus tan square theta के बराबर होता है। टू टेन थीटा बटे one minus tan square theta के बराबर होता है। और यदि इसी का ही हाइपरबोलिक का फॉर्मूला लिखना हो, टेन हाइपरबोलिक टू थीटा का फॉर्मूला लिखना हो, तो ये आएगा टू टेन हाइपरबोलिक थीटा बटे one plus tan hyperbolic square theta के बराबर होगा। अब यहाँ ये माइनस है और यहाँ कैसा आ गया, प्लस। क्यों आ गया, क्योंकि इसके अंदर साइन स्क्वायर है। इसके अंदर कौन है, साइन स्क्वायर। साइन स्क्वायर क्यों है, क्योंकि टेन स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं sine square theta upon cos square theta. तो इसके अंदर जिसके अंदर साइन स्क्वायर होगा, सर्कुलर में कैसा हो माइनस का, तो हाइपरबोलिक में कैसा आएगा, प्लस का आएगा। और यदि इसमें कोई प्लस का हो तो इसमें कैसा आएगा, माइनस का। अब देखिए जैसे हम कोस टू थीटा का फॉर्मूला पढ़ते हैं, ठीक है, तो ये इनमें थोड़ा सा डिफरेंस है, चाहो तो इनको नोट कर लो एक बार। मैं कोस इसका भी बता देता हूँ, कोस चलो यहाँ को लिख देता हूँ, कोस टू थीटा का फॉर्मूला वैसे तुमने ये भी पढ़ा, cos square theta minus sine square theta. तो कोस हाइपरबोलिक टू थीटा ये सर्कुलर है और ये कैसा हाइपरबोलिक, तो इनमें क्या अंतर है, साइन स्क्वायर इसमें यदि माइनस का होगा तो इसमें प्लस का आएगा, तो ये आएगा cos hyperbolic square theta plus sine hyperbolic square theta. तो साइन स्क्वायर वाले का चिन्ह चेंज करना केवल, ठीक है, तो हाइपरबोलिक के भी तुम्हें सब फार्मूले याद हो जाएंगे, बस ये करना, ठीक है। चाहो तो इनको नोट कर लीजिए। अब मुझे ना इसका फॉर्मूला खोलना, स्क्वायर में दे रखा है, स्क्वायर में तो हमारे पास कोई फॉर्मूला ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है, <clears throat> तो इन्हें नोट कर लीजिए। चलिए करना चाहो तो चलिए अब इस क्वेश्चन को करते हैं, थर्ड पार्ट को, ठीक है। तो किसका formula, cos hyperbolic four theta का फॉर्मूला लिख लेंगे साइड में, किसके बराबर होता है, two cos hyperbolic square two theta minus one के बराबर होता है। तो इसकी वैल्यू बताइए कितनी आएगी, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर लीजिए इसमें, तो ये one by two Laplace transform two cos hyperbolic square two t ठीक है, टी है तो टी लिखना है यहाँ पे, टी है तो क्या लिखना भाई, टी, और यहाँ भी क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा। ये वन को इधर ले आएंगे तो ये cos hyperbolic four t plus one बराबर two cos hyperbolic square two t आ जाएगा। तो इसका मान कितना आ गया, ये आ गया, इसकी जगह ये रख दीजिए, तो one by two Laplace transform किसका, cos hyperbolic four t plus one, one by two. चलिए कोस हाइपरबोलिक फोर टी का इस वाले फॉर्मूले से करेंगे तो कितना आ जाएगा बोलिए, P upon P upon P square minus एक का स्क्वायर, एक की जगह फोर है, फोर का स्क्वायर आ जाएगा, लास्ट वाला फॉर्मूला। ठीक है, वन का पहले वाला फॉर्मूला, वन का कितना होता है भाई, वन अपॉन पी, तो ये ही इसका आंसर आ गया। ठीक है, ये हमने इसका Laplace Transform निकाल दिया, तो यही इसका आंसर आ गया। साइड में इसको भी नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का कौन सा पार्ट हो गया ये, थर्ड पार्ट। ठीक है, एलसीएम लेके आगे चाहो तो आगे भी सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो इन्होंने एलसीएम लेके इसको सोल्व कर रखा, तो कितना हो जाएगा भाई ये one by two LCM P square minus सोलह इंटू में कितना पी, इधर कितना हो जाएगा ये पी स्क्वायर प्लस इधर कितना आ जाएगा P square minus four square मतलब सिक्सटीन आ जाएगा। ठीक है, तो ये आ जाएगा, इसको जोड़ देंगे तो टू पी स्क्वायर हो जाएगा, वन बाई टू कितना हो जाएगा ऊपर two P square minus sixteen upon P into P square minus sixteen, दो कॉमन लेके काट देंगे तो कितना बच जाएगा P square minus eight upon P into P square minus sixteen. यही आंसर दे रखा है इसका। ठीक है, कर लीजिए। कौन सा पार्ट हो गया ये, थर्ड पार्ट हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब देखिए जैसे पहले का फोर्थ पार्ट दिया, पहले का कौन सा पार्ट दिया, फोर्थ पार्ट, Laplace Transform किसका निकालना, six Sine two t minus five cos two t. तो सीधा सीधे फार्मूले बन रहे भाई। सिक्स आगे आ जाएगा, Laplace Transform किसका, साइन टू टी का हो जाएगा, minus five Laplace transform of किसका, कोस टू टी का हो जाएगा, साइन टू टी का। इस फॉर्मूले से कर देंगे भाई ये कितना, सिक्स बोलिए कितना, two upon p square plus two square हो जाएगा, minus five cos two t का इससे कर देंगे p upon p square plus two square हो जाएगा। ठीक है, तो ऊपर कितना बच जाएगा, twelve minus five p upon p square plus four. तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है ये। ऐसे ही हाइपरबोलिक वाले में दूसरे के फर्स्ट में हाइपरबोलिक वाले की कर देंगे। अब तुम दूसरे का सेकंड देखिए। ठीक है भाई, दूसरे का फर्स्ट ना ये दे रखा है इन्होंने, कर लेना इसको खुद। Three cos hyperbolic five t दे रखा, minus four sine hyperbolic five t. Hyperbolic वाले फार्मूले लगा देना दूसरे के फर्स्ट में। ठीक है, तो चलिए नोट कर लीजिए इसको। चलिए दूसरे का सेकंड पार्ट देखो। चलिए दूसरे का सेकंड पार्ट Laplace Transform हमें इसका निकालना। ठीक है, तो सबका अलग अलग कर देंगे, इनका सबका अलग अलग कर दीजिए। तो देखिए क्या आ जाएगा भैया, यहाँ से सेवन Laplace Transform ई की power two t plus nine, constant को आगे ले लेंगे, Laplace Transform किसका, ई की पावर माइनस टू टी, इसमें बोल दीजिए plus five Laplace transform cos t plus seven Laplace transform t की power three plus five Laplace transform cos, cos नहीं है साइन है, कितना है भाई sine three t plus two into one Laplace transform किसका, वन का। तो यदि फार्मूले याद है तो क्वेश्चन हो ही जाएगा। ठीक है, सीधे सीधे क्या करने इनमें फार्मूले अप्लाई करने। चलिए इसमें ठीक है ये फार्मूला अप्लाई करेंगे। सेवन तो है ही वही, कितना आ जाएगा, one upon P minus A मतलब P minus two plus nine, इसका कर दीजिए, इसका बोलिए one upon minus minus plus हो जाएगा, पी प्लस टू आ जाएगा, प्लस फाइव, कोस का फॉर्मूला लगा दीजिए, ठीक है, एक ही जगह वन है, P upon P square plus one square, one square मतलब वन ही, plus seven T cube, positive integer का ही लगा दीजिए, फैक्टोरियल थ्री अपॉन पी की पावर थ्री प्लस वन या फोर लिख सकते हैं सीधा, प्लस फाइव, साइन का करिए, साइन का करिए, A upon A upon P square plus three square और लास्ट में टू, वन का तुम्हें मालूम ही है सबसे ऊपर लिखा हुआ कितना होता है वन का, वन अपॉन पी, ठीक है। तो इनको चलिए जोड़ लीजिए, इन दोनों को एक साथ जोड़ लो तो ये हो जाएंगे भाई, एलसीएम आ जाएगा इसमें, तो ये पी स्क्वायर माइनस फोर हो जाएंगे, है ना। यहाँ सेवन पी इसके इसमें मल्टीप्लाई जाएगी, seven P plus fourteen plus nine P minus eighteen और प्लस, चलिए टू अपॉन पी यहाँ कोई लिख लेना, टू अपॉन पी यहाँ कोई लिख लेना आगे को। हाँ तो ये कितना आ गया भाई, five P upon P square plus one कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, फोर्टी टू अपॉन पी की पावर फोर, ठीक है, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू हो जाएगा, प्लस बोलिए यहाँ पे भाई five A upon P square plus कितना nine plus two upon P आ जाएगा, और ये कितना आ गया, इन दोनों को जोड़ दीजिए, सिक्सटीन पी, सिक्सटीन पी घटा देंगे तो माइनस के four upon P square minus four plus five P upon P square plus one plus बयालीस बटे पी की पावर चार प्लस फाइव ए बटे पी स्क्वायर प्लस नाइन, ठीक है। फाइव ए नहीं आएगा, एक ही जगह कौन था इसमें, तीन था ना, एक ही जगह तीन था तो तीन ही लिखना, फाइव की जगह तीन था तो पंद्रह आ जाएगा ना, ये कितना आ जाएगा भैया, ये पंद्रह आ जाएगा, पंद्रह, और ये भी कितना हो जाएगा यहाँ पे पंद्रह हो जाएगा, और प्लस कितना टू अपॉन पी। तो इसका आंसर आ गया, इसको भी आप लोग नोट कर लीजिए।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्ड पार्ट तो आसानी हो जाएगा, ठीक है। चलिए फोर्थ पार्ट देखना, दूसरे का फोर्थ पार्ट एफ टी बराबर ये दे रखा, उसका भी हमें Laplace Transform निकालना। तो चलिए दोनों साइड Laplace Transform ले लीजिए, ठीक है। तो यह लिख सकते हैं यहाँ पर taking L T, L T मतलब Laplace transform, both sides, both sides Laplace of F T, Laplace of F T equal to one upon A तो कांस्टेंट ही है, आगे आ जाएगा ए की power A T minus one, ठीक है, वन अपॉन ए कांस्टेंट को आगे ले लीजिए। चलिए इसको अलग अलग कर देंगे, one upon A Laplace transform E की पावर ए टी, ई की पावर ए टी और माइनस वन अपॉन ए, ठीक है, या इसको बाहर रखिए वन अपॉन ए को सारे से ही, माइनस Laplace Transform किसका, वन का कर दीजिए ये बाहर, तो कितना वन अपॉन ए, ई की पावर ए टी मालूम ही है आपको, वन अपॉन कितना पी माइनस ए, वन का कितना होता है one upon P, one upon A, LCM कितना आ जाएगा P minus A into P, कितना बच जाएगा P minus P plus A आ जाएगा, पी से पी कैंसिल हो जाएगा, ए से ए भी कट जाएगा, फिर ये तो कितना आंसर आएगा इसका one upon P into P minus A, इसका आंसर आ गया, ठीक है। करिए दूसरे का फोर भी आसान ही क्वेश्चन है ये। चलिए अब तीसरे का फर्स्ट पार्ट देखिए, तीसरे का फर्स्ट पार्ट एफ टी बराबर ये दे दिया आपके, थोड़ा सा डिफरेंट है बाकी क्वेश्चन से ही, ठीक है। एफ टी ये दे दिया और हमें लाप्लास ऑफ एफ टी निकालना, क्या निकालना इसमें, लाप्लास ऑफ एफ टी निकालना, ठीक है। तो चलिए लाप्लास ऑफ एफ टी निकालने के लिए we know that, we know that formula लिख दीजिए लाप्लास ऑफ एफ टी का, फार्मूला लिख दीजिए लाप्लास ऑफ एफ टी का कितना होता है, ज़ीरो टू इन्फिनिटी ई की power minus P T F T into D T के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, ई की power minus P T F T into D T. अब ज़रा देखिए इसको दो जगह ब्रेक करेंगे, एक तो ज़ीरो से लेके वन तक और एक वन से बड़ा।
इस इंटरवल को दो जगह ब्रेक करेंगे, एक तो जीरो से लेके कहाँ तक, वन तक, ई की power minus P T F T into D T, और एक वन से बड़ी, वन से बड़ी कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, तो ई की power minus P T F T into D T. इसको दो जगह ब्रेक इसके अकॉर्डिंग करना पड़ेगा, ठीक है। भाई यहाँ जीरो से लेकर इन्फिनिटी, उन्होंने क्या दे रखा, जीरो से लेकर वन और वन से बड़ा, वन से बड़ा कहाँ तक, इन्फिनिटी, तो जीरो से लेकर वन तक और वन से बड़ा कहाँ तक, इन्फिनिटी। इस तरीके से इसको, ठीक है, दो जगह ब्रेक कर लेंगे। जब लिमिट जीरो से लेकर वन है तो एफ टी का मान है ई की पावर टी, तो जीरो से लेकर वन है यदि टी का मान, तो एफ टी की वैल्यू क्या रखेंगे, ई की पावर टी, तो आ जाएगा जीरो टू वन ई की power minus P T, F T का मान रख दीजिए ई की power T into D T. जब वन से बड़ी वैल्यू है, वन से बड़ी इन्फिनिटी तक, तो फंक्शन की वैल्यू जीरो के बराबर है, तो फंक्शन की वैल्यू जीरो रखेंगे तो ये सारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, ये सारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो क्या बच जाएगा यहाँ से, जीरो टू वन ई की पावर, ई की पावर ये जुड़ जाएंगी, ठीक है, तो कितना बच जाएगा ये, minus P T plus T, T common ले लेंगे, टी कॉमन ले लेंगे तो minus P plus one into T आ जाएगा इंटू डी टी। इसका इंटीग्रल कर दीजिए, इसका इंटीग्रल करेंगे तो कितना आएगा बोलिए, ई की power minus P plus one into T बटे में minus P plus one. Limit बोलिए कितनी, लिमिट जीरो टू वन। चलिए अपर लिमिट रख दीजिए, वन रख देंगे तो ई की power minus P plus one, one रखूँगा तो वन ही आ जाएगा अपोन में, तो यही है minus P plus one minus lower limit रखते हैं, ई की पावर ज़ीरो का मान वन हो जाएगा, बटे में कितना, यही आएगा minus P plus one. LCM ले लीजिए, एलसीएम आ जाएगा माइनस पी प्लस वन, ऊपर क्या बच जाएगा ई की power minus P plus one minus one, ठीक है, तो ये इसका आंसर आ गया। तो इस आगे के क्वेश्चन लगभग कुछ इसी तरीके के हैं, ठीक है, तो उनको करके देखिए, इनको नोट करिए, ठीक है, इसको नोट करिए, ठीक है। उन्होंने माइनस कॉमन ले रखा, कोई बात नहीं, और माइनस कॉमन लेके दूसरे तरीके से लिख रखा, तो ऐसे भी इसको लिख सकते हैं माइनस कॉमन लेके, ठीक है, या इतना भी ठीक है, इतना ऐसे ही कर लीजिए, तो ये यहाँ तक ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी नेक्स्ट टाइम पे करेंगे। Thank you very much.